आज मैं पालक की पकोड़े की रिस्पी शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत ही इजी और सिंपल है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है और यह इसमें न्यूट्रिशियस भी बहुत होते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे यह बनती है तो उसके लिए हमने चार दर्मियानी साइस की प्यास कट कर ली है बहुत बड़ी नहीं थी यह मेडियम साइस की थी और मैंने पालक को जो है अच्छे से वाश कर लिया है और उसके जो है स्टेम है वो मैंने तोड़ दी है अब मैं इसे कट करूँगी और आप अपनी हिसाब से जो है कट कर सकते हैं बारीक और बहुत बड़े जैसे भी आप चाहें लेकिन ये थोड़ा जैसे मैं कट कर रही हूँ उसे हिसाब से अगर कट हो तो जो है अच्छे होते हैं तो ये मैंने सारे कट कर लिए हैं और कट करने के बाद इसमें मैं ज्यादा कुछ एड़ नहीं करूंगी इसमें मैंने ल करना है लेकिन क्यूंकि पालग में बहुत है ञि futur साये को होता है तो इसलिए हमें आप से करना है और दीया प्रणा भालग का छत कर समय चतर हों प्राइड और प्याज और फेपालग दोनों ही पानी छोड़ीर और नमक की वज़े से ये पाई छोड़ देते हैं इसलिए अब मैं इसे मिक्स करके इंस्टेंट फ्राइ करूंगी तो आप लोग भी ऐसे मिक्स करके छोड़ेगा नहीं उसी वक्त आप लोग फ्राइ कर लेजेगा और अब मैं इसे फ्राइ कर रही हूं तो यह देखिए मेरा हेल्दी पालक पकोड़ा बिल्कुल ट्रेटी है और आप लोग भी अपने इफ्तार में इसे शामिल कर सकते हैं और यह करंची क्रिस्पी और टेस्टी है तो मिलते हैं किसी नई रेसिपी नए व्लॉग के साथ तब तक के लिए बाई टेक क्यर